इवाचल में खेलों को बढ़ावा देने के लिए इंडोर स्टेडियम बनाने के लिए विशेश फल दिया जाएगा ताकि युवा प्रतिभाएं आगे बढ़ सकें ये शब्द सांसत अनराक ठाकु ने भोरिज उपमंडल के लूदर में कॉमन बैल्ट केम्स में कांशे पदक विजेता विकास ठाकुर के आयोजी समान समारों में विक्त किये उन्होंने कहा कि विकास ठाकुर ने कॉमन वैल्ट गेम्स में कांसे पदक जीत कर हमिर्पू जिला का ही नहीं अपीतु पूरे परदेश का नाम चमकाया है तो था हमिर्पू जिला में विकास ठाकुर के नाम से 25 जिम खोले जाएंगे जिनमें पर्टेक विधान सवक शेतर में 55 जिम खोले जाएंगे इसके लिए अवश्यक दिशा निदेश भी दिये जा चुकी हैं ताकि युवाओं को आगे बढ़ने की प्रेर ना मिल सके तो थाकुर ने कहा कि विकास ठाकुर ने प्रारंबिक तोर पर जिम के माधिम से ही अपना अव्यास अरम किया था तब ही इस मुकाम पर पहुंचे हैं उन्होंने कहा कि हमिर्पु संस्तीक शेतिक के स्कूलों में खेल कूद के लिए बहते सुबधाईं देने के लिए प्लान तियार किया गया है तिथा इसके लिए शिक्षाविभाग को टेवल टैनिस सूटिंग इतियादी के लिए आवश्यक जगा या हॉल उपलब्द करव पाई जाएंगी उत्कृष्प प्रदर्शन करने वाले कि लाडियों को प्रशिक्षन की व्यवस्था के लिए भी कारगर कदम उठाए जाएंगे जहां कॉमनवेल्ट खेलों के बहुत सारे देश भाग लेते हूं एक सो तीस करोड के हिंदोस्तान मेंसे भी और दुनिया भर के देशों मेंसे भी पहले तीन पदक पाने वालों मेंसे हमारे अपने गाओं का अपने शहर का अपने जिला का अपने प्रदेश का भाई वेट अप और विज्यास ठाकुर्जी जीते हूं तो इससे बड़ी करफ की बात मारे लिए कुछ नहीं यह बड़ी बात है और एक बात यहां पर मैं एक अनॉंस्मेंट भी करना चाहता हूं हाला कि मैंने सोचा था कोई मंच होगा तो वहां पर करेंगे क्योंकि यह जिला हविरपूर से हैं वेट लिफ्टिंग में अच्छा काम किया है और आज जो हम सबसे बड़ी समस्या देते हैं नौजवानों में वो हम देखते हैं कि नशे की मार के कारण नौजवान का कही न कहीं समात से दूर हट रहा है देश के विकास में उसका योगदान नहीं हो पारा तो देश के विकास में युवान का योगदान हो और खेलों में हमारे नौजवान और मैडल जीते हैं मैं जिला हमिरपूर के लिए 25 जिमनेजियम और वो जिम जो होंगे वो विकास ठाकुर जी के नाम से हम हर जगा पर इंस्टॉल रहें